नमस्कार, स्वागत है आपका Ajayastromoneyguru YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे चना के बाजार में चल रही ताज़ा गतिविधियों और उनके भावों पर। बुधवार को दिल्ली के लॉरेंस रोड पर चना के दामों में अचानक तेजी देखी गई। दाल मिलों की ओर से की गई भारी खरीदारी ने चना के भावों को ऊपर की ओर धकेल दिया है। राजस्थान के चना की कीमतें पचहत्तर रुपये की बढ़ोतरी के साथ सात हज़ार छह सौ पचास से सात हज़ार छह सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल हो गई हैं, जबकि मध्य प्रदेश के चना के दाम भी पचहत्तर रुपये बढ़कर सात हज़ार छह सौ से सात हज़ार छह सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गए हैं। चना की दैनिक आवकों में भी वृद्धि दर्ज की गई है। पिछले कारोबारी दिवस की तुलना में जहां केवल सात मोटर चना की आवक हुई थी, अब ये संख्या बढ़कर ग्यारह मोटर हो गई है। इस आवक में वृद्धि से बाजार में हलचल देखने को मिल रही है, लेकिन व्यापारियों के अनुसार राजस्थान और मध्य प्रदेश की मंडियों में चना की आवक अब भी सीमित है। खपत के सीजन को देखते हुए चना की मांग में आने वाले दिनों में और तेजी की संभावना है। त्योहारी सीजन के कारण बेसन की मांग में इजाफा होने की उम्मीद है, जो चना के भावों को और भी मजबूत बना सकती है। हालांकि केंद्र सरकार ने चना पर स्टॉक लिमिट लगाई हुई है, जिससे आपूर्ति पर थोड़ा दबाव बना हुआ है। केंद्र सरकार ने चना का न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी पाँच हजार चार सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल तय किया है, लेकिन उत्पादक मंडियों में चना के दाम इस एमएसपी से काफी ऊपर चल रहे हैं। चालू सीजन में चना का उत्पादन भी कम होने का अनुमान है, जिससे भविष्य में चना के भावों में तेजी की ही उम्मीद जताई जा रही है। तो ये थी चना बाजार से जुड़ी ताज़ा जानकारी। इस तरह के और भी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।